चेशी क्रश्न गेम छोवी द्यार्थी मित्रों आछे पाट छ नियाई चे कहानी आपड़े समझी गया हवे नू आप वीडियो मा स्वाधी समझिये स्वाधी नी अंदर पेलो प्रश्मा शेके निन्न लिखी प्रश्मा के उतर लिखिये चेशी अंदर पेलो प्रश्मा शेके वाधीत को केसे पता चला की बर्तन में मोहरे है तो वाधीत को केसे चला तो के वाधीत जब घड़े की तील तोड़कर तेल निकाल रहे लगा तो घड़े से सिको की आवाजाई उसे लगा की घड़े में तेल है निचे कुछ है इसलिए उसे सारा ते दूसरे बर्तन में निकाल दिया इस तरवाजित के बर्तन में मोहरे का पता चला अच्छे इजू प्रश्ण अच्छे अलेक खाजा ओर बाजित को बीच में जगडा किया क्यों हुआ तो बेई बच्छे जगडो कें फेजोई के शा प्रश्ण में अंदर तेनों चवाबेव आवे के बाजित ने जब अलेक खाजा की घड़े से तेल निकालने के साज उसमें रखी मोहरे भी निकाल ली तेल तो उसने फिर से भर दिया पर मोहरे चुराली अलेक खाजाने मका की यात्रा से लोड़कर अपना गड़ा देखा तो उसमें मोहरे नहीं थी उसने मोहरो के बारे में वाजित से कुछात वाजितने मोहरे चुडाने से साफ इंकार कर किया इसलिए उने दोनों के बीद जगडा हुआ तावरी ती ते बेई वचे जगडो थियो पचिप 300 प्रश्ण अछे 300 प्रश्ण नी अंदरे उसे खली फाने वतन को अपने दर्बार में क्यो बुलाया तो एक दिन खली पा अपना बेज बदरकर सहर में घुम रहे थे एक जगड़ उन्होंने कुछ लड़को को नियाया लाई का खेल खेल दे हुए देखा वे छिपकर उनका खेल देखनी लगे छो लड़का नियाय दीज बना था उसकी समाश्यदारी ओर नियाय करने की पदती उन्होंने लगा की अलिक हाजा और वाजित की जगड़े को यह लड़का सुल्जाब सकता है इसलिए उन्होंने हतन को अपने दर्बारी में भुलाया पछी प्रश्ना जोत हो छे कि तेल्यों की बात सुल्जार वाजित यों भबराया तो तेल्योंने जवाब में अंदर आवे कि तेल्योंने घड़े के तेल को देखा चखा और सुल्जार बताया की वह दो महीने पुरा ना है अलिक पाजा ने घड़े में 6 मेने पेले तेल भरा था इससे साबित हो गया कि वाजितने अपने अलिका तेल निकाल कर बाद में उसमें दूसरा तेल भरा पुराने तेल दी कालने पर उसे घडे में रखी मुहरे जरोर मिली कोगी तेल्यों की बात सुन करली को लगा फिरुसकी टोरी पक्री जायेगी इसलिए बह घबरा गया पशीमा प्रस्ण छे पाचमा प्रस्ण के तेल्यों ने केसे सच्चानी नाई गिया तो इनी अंदर जहाबावे के तेल्यों को तेल की अच्छी परक्थी कोन सा तेल कितनी समय का है इससे आसान इससे पता चलता बता सकते थे उन्होंने घड़े के तेल को देखा सुभा हो चखा उन्होंने बताई कि घड़े का तेल दो मैने से ज़ादा पुराना नहीं है इस प्रकार तेल की गंधोर स्वात की पहचान कर तेल्योंने घड़े की तेल की बारे में पच्चानी नाई गया पशिनों प्रश्णाशी छटो वास्तविकता जानने पर खलिपानी क्या नहीं ने किया तो के हसन ने जवाबने उंदरावी हसन ने सुष बुझ से तेल के बारे में वास्तरी का पताच चला गया इसे खलिपा को नियां के लिए सबुद मिल गया उनोने वाजित को अलिक वाजा की मोहरे वापस करने का आदेश दियाई से साधी उनोनी इविस्वास्तराद के अपराद के लिए वाजित को सजाजुनाई खलिपाने बुधिमान हसन को बहुत सा पूरुष कार दिया तो आवल इतना आपने प्रस्ण पेलो अप्रेश लेए वीदा खेर इंद छो प्रस्ण अहता छे तमने मोड्टा प्रस्णोना जवाब बता हवे प्रस्ण बीजोय हो चे के बिन लिखी वाग्यम कोन इसे कहता है की लिखी तो आब आक्यों कोण बोले छे लखवानू छे तो एनी अंदर पे जो छे यो तेल का घड़ा में आपके घर रखवर जाना छाता हूँ तो आब आक्यों बोले छे अली खाजा वाजीत से कहता है पशी वीजू छे आप अपना घड़ा दहु खाणी में रखाए तो आणू बोले छे वाजीत बोले छे अने अली खाजाते कहता है पशी त्रिजू छे आप काजी की अदालत में चाहिए तो इकों बोले छे के लोग बोले छे अने अली खाजाते कहते है पशी चोथू छे आप इसी खड़े की जात किजिए तो हसन ते योजे कहता है, प्रस्ण तणमा, प्रस्ण कर, आपने किये हुए प्रवात का वर्ण करते हुए अपनी मित्र को पत्र लिखे, ताणिय आपरशकी तुदू झेटऊ क हैंब जिन अधर पत्र लिखे, के अदर सौधे पेला आपने कोईने पन पत्र लखीए थो आपने को ख atenção हो बत्र लखीए, आपने मुंबई लखते हैं तो मुंबई पछे ना पिन होड नंबर अने पछे वी नीचे तारिक लखाई दिया पछे तमे नू को ने लख हो छो एने संपधन लखान के प्रियम मित्र सैले तो तमे एक मित्र ने लख हो छो तो प्रियम मित्र पछे नू नाम पछे अल्पिराम करेने नीचे नमस्का शव प्रेम नमस्का तो कजी मुझे तुमारा पत्र मिला तुमारी दिदी की सगाई की खबर पड़कर बहुत खुसी हुई ताइन पछे पेलाएनों कुछ आनों खबर अंतर कुछाना हवे पछे ये नीचे बात करवानी प्रवास वित्र की खावर की प्रवास नमस्का तो पेल लाइनमा खबर अंतर कुछावे निचापे रिद्रापनी अदर के पिछले विलार को हम कुछ मित्र ने एक प्रवास का आयो छंतिया था सुबर नों बज़े का हम सब मित्र गेट वे ओफ इंडिया पहुच गहे बहाँ एक मोटल बोट में बेचकर हम अलफेटा के लिये चल दिये थंडी थंडी हवा की लहलों ने हमारे तन मन को पुलंतित कर दिया लगपक एक घंटे की जल यात्रा के बाद हम अलफेट अलफेटा पूजे अलफेटा का अवास्तविक नाम धारापुरी है हमने वहां की प्राचिन गुफाये देखी कई गुफाव में बुद्ध की प्रतिमाई है एक गुफा में ब्रह्मा विश्म और महस की तीमोति है उसने हम सबका मन मोह लिया हमने वहां के एक होटल में खाना खाया, कुछ समय हमने विश्टाम करने और खेलने में बिताया साम को पांच बदे हम मुंबई लोटाए पछी एना पशना पेरिग्रफ मा लखान के हमारे यो एक दिवस्य परियो टन बहुत ही मजे दाद हाउस की आद आज भी हमारे मर्को प्रशन कर देगी है अपने माता पिकास दे मेंना प्रणाम करना सिला दीदी को बधाई छेले जो किटों छे कि बधाईने मारा प्रणाम करने पच्छी छेले तुमारा मित्र, येले के छे पत्र लखे छेली सु थाई छे लखवाण के तुमारा मित्र सुरेश कछे एनू नाम लेकुतावरिकना आपड़े पत्र लखी तक्तिये अब एना कछी छे प्रश्णाख क्या तुमारे साथ भी कोई एकसी घटना घटी है कि तुम्हें नियाई के लिए एकसी के पास जाना पड़ा है उस घटना को विद्दाचे लिखे तो आपड़ेंड नियाई पाड़े एनू अंदर सु किदो छे जो एनू पण एनू कोई अब आपने पूछे छे कि तमारे साथ तमारे सासे पड़ेंड रिखे तेहीं घटना तमार विस्तार थे लखवानी छे तो अतियारे आपनी बात ते उन्नों थे वह तो तमें गम्मित्य विजानी पन लखी सको तेहीं अंदर एक उधारन परिखे समझाओ छो जहीं अंदर अब आपने पूछे कि एक बार में अपनी छोटी बहन मिलन के साथ मेले में गया था मेला हमारे गली में ही लगा था माने हम दनों को 10-10 रुपिये दिये थे मेरे बटोओं में 10 रुपे का एक नोट परले से पड़ा था यो 10 का नोट मिलने पर 10 रुपे में के 2 नोट निकाल कर गुर्फिवाले को दे दिया मिलन ने अपना बटोओं खोला जवोखाली था उसने मेरे बटोओं में पड़ा नोट देख लिया था उसे लगा कि मेंने उसका 10 रुपे का नोट ले लिया है नहीं तो मेरे पास दो नोट कहां से आए में नोट नोट न देख कर मिन दूसरा दस उपे का नों मेरे बटोव में पेलेंते हैं पर वो नमानी और मुझे जूठा बताने लगी मयने अपने बटोव से नों पुलिफी वाले को दिया और मिनल को लिकर मा के आथा! मा से कहा मा देखो मिनल मुझे जुठा कर रही है आपने जो दर्स का नर दिया था वो उसने कही गिरा दिया अब अपनी गलती के लिए मुझे दोस दे रही है मा अब तुम ही इंसको समझा मिलन अभी भी मिनल अभी भी रो रही थी और मुझे जुठा क्रावित कर रही थी माने उससे कहा और ये पगली टेबल पर देख वह कहां पड़ा है माका दिया हुआ नोट मिनल टेबल पर ही भुल गई थी वह नोट उसने बटुओं में डाला ही नहीं था तो मेलता केसे और मिनल को अपनी भुल का बता चला उसने मुझ से जमा मागी तो आपने पना आओ थाए छे तमें खबर होते स्कूले अमोग वस्तुख होए जाई तो आपने खबर होए के ओला विभ्या थे लाई लेदी ओला लेदी पर भास्ता विकमाग्या पड़ी गए आपने घरे पणे उँठाई के भाइबेन ने बदायने स सब खासर खुवस दूले देता ओए पैसा आपता अगमे तो तमें आओ भने उखत तमाल साथे थाबू होए तो तमें आविकमा तमें विस्ताथिक गदपर भटना लखी सको छो पची छिए एना पची को कहानी की प्रह भटनाओं को इस प्रह में लिखे लिखो इत पूरी पाठना उंदर तो एनी अंदर पेलू की दू छे पेली लेंग तमने दिदी आवरेतना लखो तो पेली लाइंग छे कि इराकने विए पार यहली खासरा की पात रेक भट्रावणी की मुरे का होना पची बिजू के 7 अजली की लखानी पड़ी इनी अंदर सू थाई के जे प्रमुख कहानी ना जे पोइंट छे याखा आखी कहानी इनी अंदर आई जहीं 7 पोइंट नी अंदर प्लखान तो पेलू तो तमने भुख माँ पेलू छे पाठ्या पुस्तत माँ हमें आपरे बीजू जये के 500 महरे को तेल से भरे घडे में रखना त्री जू उस घडे को मित्र वाजित के तो खाने में रख खाना और मका की यात्रा पर निकल जाना एना पछिनू के जरुआत पड़ने पर वाजित दारा घडे में से तेल निकालना और महरे को चुरा लेना अलिख हाजा और वाजित से जगडा खलीपाते नियाई मागना पांच मुँ खलीपा का बेत बदल कर नगर में निकलना और हसन का मिलना छटू भसंद वारा तेल्योको बुलाना और महरे की चोरी का पता लगाना साथ मुछेली डैनी अंदर अलिख हाजा के महरे वापस मिलना भाजित को सजा तावरे तामने सारांस लएक हो छे कहानीनों टुकमा जेनी अंदर बदू छे केवाना छे पोइंट आवी छाय पछी एना उपर्थी ना आप्रेस क्यारेक आपड़े एक जाम मा इंगे आवे छाने के चार-पांच वाके अलोखे लावे ना बठाकी वीस्तार थी कहानी लखन पना मासू जाई गियो काखो पाठ आएक हो छे ना परधी आपड़े एटला जवाके अलोखाना के इनी अंदर आखी कहानीनों समावेस थे छे कहानी के जे एना पची तमने जयायको छे प्रश्ण जो थो के नीम नलीसी कहानी के तीतर एवं बाधे उलख उलख कती लिए उसको पड़कर कहानी का निर्मान कीजे और उपस्तिर उचीत रिशक दीजे तो सुगी दू छे के तमने जे बुखनी अंदर चीत्राए बाशे इचीत्र के वाँ छे आडा सवडा छे तो एली अंदर तमने बुख राखी ने देखाड़ू के जेनी अंदर तमने आप पेलू तमने जोई सको छो तो आई में नम्पर आपेला छे चो आ चीत्र तमने जोईने लागे के अईसी स्टाट ठातू नथी आबे चीत्रो तो में तो आबांता तमें ना theorन मैं सामडरेली अससे गुज्रा तीमा पन हा अवक्ते हींदी मा लाखे तो एना पछी नो तमने जोई तो आ पेलू सको और आपेलू सित्त्रो राही था एक दिन जंगल में एक सेरे आराम से सो रहा था, सेरे जहां से सो रहा था उसमें पात एक बिल था जिसमें एक चुहा रहता था, तो आप पम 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 पृ क्रणार था एक सेर सो रहा थारम से और जुहां खेल रहा था, वे आ बिजु चीतर आवे छे, जेनी अंदर तमें जोई सको छो, कि बीजा चीतर नी अंदर सु छे, कि आराम थी सेर नीचे चो अल्लाइन लखेली छे, सेर को सुवा, सेर को सोया हुआ देकर जुहां उसके पास गया, वो से ना तमें पेलू बिजु कहानी बनती जै, पेला वाक्य लखानू पछी, बिजु वाक्य लखान आवितनाग बनती जै कहानी, पछी तमारे त्रीजु वाक्य गोत्वानू, आ बेतो आविग्या आतो तमारे छेलू बन से, पेला तमारे गोती ने नंबर आवी देन, तो अवे त्री जो सेर की नींद खुल गई और उसने गुसे से चुहे को पंजे में फकड लिया चुहा रोते रोते बोला कुरूपा करके मुझे छोड़ों में तुमारी मदद कुर रुगा तो आत्री जो छे अवे एना पछी नू जो थू चीतर गोत वानू छे आतो पांच मू छे नंबर पेले सिन चापी देवाना छे अवे आपने चोथू वाके बतान तो चोथू वाके पछी ना पेजू पर जोईए तो पछी ना पेजू पर जोईए तो तमने खबर पड़े के आई नत थातू, आई नत थातू, आई नत ही तो आई डियो, आपणे येना पछीना 35 पेज उपर वेई गया, जेनी अंदर चोथू छे आ, के एक दीन एक सिकारी जंगल में सिकार करने आया, उसने सिही का सिकार करने के लिए जाल बीचाया, तो आप चित्र नंबर चोथू ब जाल में फसते ही सेर दहार ने लगा, उसकी दहार सुनकर चुहा, वहाँ आया सेर को जाल में फसा देकर, आपने साथियों को बुला कर चुहे ने सेर को जाल से छुडाया, तो आथाई गियो आपने पांच मूँ, अब एना पछीन नों छेलू चित्र वैदू छे, छो आप बन गया साथ में, खेल नी लगा, तो आविकना आपने पेजनी अंदर तमें जोसो, तो एक बे, तोन, चार, पांच, अने छो चे, आडा होडा ता तमने लाइन मा करी दीता, अने एनी उपर ते तमने सो आपवानों की दू छे, शीर्शा का पांड की दू छे, तो तमें ए यहाँ लाइन लखेज सको के इस तरग चुहेंने सेर की, सेर को सीकार से बचाया, ऊस दीन सेर और चुहाँ मीत्र बन गए, और साथ में खेलने लगे, पछी तमने सीर्शक आप आपवान कीदू, तो सीर्शक तमें बे आपी सको ने एक आपी तको, तो सीर्शक नी अंदर पेलों तो एनी अंदर सिशक ने अंदर सेरों चुहां इपन आती सकाओ अन्य तमारे बधारे पड़तु आगले के एक्टवांस माथी जेनी पर्थे सू सिखा में वेव शेशक आपू ओए तो के छोटे भी बड़ो के काम आते है छोटे शुका में केदू काल के चुमों छे एने पन चीरुतों जहादी दोतों सेर तो आवितना आमें कहानी मां तमें दे सिशक आपी सको छो प्रश्ना पांच वाक्यों मेर्टेक लिया वाच्यों सब्दर ढूंगर उदारन अनुसार वाक्यों सिखते लिए त्रिये वाचा गिलके चे नियंदर काडिय करतों होई इस वाद इस अब्द तमारे गोत वानों छे त्रेरनियहं परे पुदार वाच्यों पचे वश्ची वाक्यों फरीस्ति लगमाण कि राधानी स्रस्रीपको पत्र आलिखा तो आउब आझंगर जायू प्रश्णार वाक्यों कि अकर देव हम छे कि राधानी archat को पत्र आलिखा किलfire ले आ बाकें से, यू प्रश्यात बाके ? पछेनग उसक्पि कि अध्यात बक्ने बच्चे को ? कहानी सुनाई ? तो इनी अंदर अध्यातम्क्च शे या में underline करी छे कि जरी अंदर प्रिया बच्चक सब्द शे ? सुनाई ? कि एनी अंदर बच्चक को ? च्वान केंड़ और दो तो कुटे ने कभ तो यह प्रस्णात कर वानुँ छे स्पोपध प्रश्नात कर वानुचे यह रहा है तो एनगी अंदर देख रहाँ छे इनके वोवह वा के थे कियो kij ما आके खे त्री अवाजब्त सब्द ऩे की उखे ओके देख रहा हे इसब्दद प्रियावाजब्सक्द छे तो अभेने प्रश्णा करवानों छे तो एनगी अंदर पीछ मपता वह और वो रहा हे इता पढ़ रहा था पछी प्रश्ण म सब्सक्ति अखी कर से जिला गया आखोस हब देखर फ्रिया और जब रहा अबदी करी आशचे तो इंधर प्रश्ण प्रश्ण देखर पता नहीं दन्में मेरे पाट्चे कप चला गया प्रश्ण जिन प्रश्नात करवानों छे के पतं कहां उड़ रही थी तारिखना तम्याच अब आतियों तमारी नोट मां लखी तको छे अवेना पछी छे प्रश्नात छटो के निम्ना लिख प्रश्नात छटो कहांई पढ़िये उची सीषब्ती छे एवं जचा करके प्रश्नात निम्ना लिखिये तथा उत्तर लिखिये त्धिनी अंदर सुखिदू छे एक कहांई तमने आपेले छे इक कहांई बाचवानी छे और एक बार राजा कुर्ष्न देवराई के महल में एक शेवक कांच का कुप्षुरत मोर शाप करहा था गलती से उसके हाथ से मोर गीर कर तूट गया राजा को वह मोर बहुत प्रिया था जब राजा महल में आये उने अपना प्रिया मोर दिखाई न दिया पुछने पर पता चला की वह तूट गया है प्रोध में आकरुनोंन दूसरे दर्बारियों के साथ राजा उधान में हुन्ने निकलेते नाली रांपोले महाराज पासी बाग उधान है उसे भी देखने चले राजा कुष्ण देवराई बाहल उधान की ओर आये उधान में तरत रके कि रंग बी रंगे फूल दिखीले हुए थे एक ठान पर ब बना हुआ था उसने सामने दो शिपाई एक अपरात को पकड़ कर खड़े थे खेत में मालिक के शिकायत की महाराज आज यह मेरे खेत से काजरोल मोरी उखाड कर ले गया सुनकर राजा बने बचे ने चोरी करने वाले से पूछा उसने गलती मान ली तब बोला ठीक है तुम माफिदे चाती है पर ध्यान रखना की दूबारा यह गलती नो हो फिर खेत में मालिक से कहा तुमारे नुक्षान की बरपाई शाई खजाने सी की जाएगी पर गलती पर खला हम केसे सजा दे नाटक देखने के बाद मंत्री ने कहा महाराज यह बचा तो बड़ा करा रती है इसे सजा मिलें चाहिए तेनाली राम बोले हा महराज मेरे विचार से सजाए यही हो कि उसे इसे दरबार राज दरबार में बुलाकर यह नाटक फिर से दोहराने को कहा जाए नाटक देखकर राजा कुष्ण देवराई सोच में पड़ गए तेनाली राम की चतुराई परवे मन ही मन मुष्कूरा उठे यह देखकर मंत्री अशमज में पड़ गए उसके बाद राजा कुष्ण देवराई बोले सचमों तेलानी राम तुमने ठीक कहा आज में शमजा कि नियाय करते शमय ही राजा का मन बचे जेसा निर्मर होना चाहिए अगले ही दिन राजानी उस सेवक को दिया करवा दिया पछी चो आप कहानी आखिली वाई जीछी हवे सुकी दोतो के इना उपर थीन आपड़े शिर्षक आपवान तो एनी अंदर आपड़े सुख कईये शकीए के तेनाली रांकी चतुराई आशे शकापी सक्के हवे एनमासी घणा ठोड़ा जेटलाब बने लिट्राइक करवाने के प्रश्ण निकरे तो एनी अंदर आपड़े जुड़ा प्रश्ण लग हवे आपड़े आपड़े शाप प्रस्ण जोए जे में आपड़े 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 प्रश्ण जोए शेवक से कोन सा अप्राज हुआ तो एक प्रश्णा निक्रों, हवे एमा जुवाख आप्रेलखी सकेगे, सेवक से राजा का प्रिया कांच, प्रिया काच का मोल तूट गया था तो कहानी मांती एक प्रश्ण निक्रवती जो प्रश्ण करियो छे जो हे राजाने शेवक को क्या तजादी तो राजाने शेवक को छो महिने के लिए कारागार में डलवा दिया त्रीचों प्रस्ण छे बाल हुद्यान में या हो रहा था तो बाल हुद्यान में बच्चे नाटक खेल रहे थे चोथों प्रस्ण छे तेनाली राम राजा कुष्ण देवराई को बाल हुद्यान में क्यों ले गए तो तेना नी राम राजा कुष्ण देव राई को बाल उध्यान में ले गए क्योंकि वे उने यह समझाना चाहते थे कि मियाई करते समे राजा का मन बालग जीसा होना निल्मल होना चाहिए पचिनों पांच मों प्रस्ण छे तेना नी राम बालक को कोल सी सचा दिलान चाहते थे कि ध्यान में किये दे नाटको बहुत दर्बार में दोहराई नेक्स प्रस्ण छे छट्थो नियाई करते समय राजा का मन बचे छेता निल्मल होना चाहिए छेलो प्रस्ण साथ मों राजाने सेवक को क्यो रिहा कर दिया तो राजाने सेवक को रिहा कर दिया क्यों कि उसने पेदी बालिया मामूली अप्राज किया था तो आवरी दिना आपड़े अख़फानी पर्थी, घुना बदा प्रस्तनों आपड़ी छाते काड़ी सकते, और ने छवाबी आपड़ी छाती लखती सकते, तो आवरी दिना आप पार्फुम स्वाधी संच्छाम होसे, एडियास आछे, आवे नेक्स्ट वीडियो मा मरतू ज पिष्ट रशनों